हेलो फ्रेंड, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं राजस्थान होम गार्ड का यहाँ पे वैकेंसी निकला है, जिसके अंदर दो पोस्ट निकला है, एक हो गया होम गार्ड का और एक हो गया फॉरेस्टर का। तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं आप इसे ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को यहाँ पर हम लोग शुरू करते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, आप जाइएगा, आपके सामने ये पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपको देखेंगे अगर आप पहली बार फॉर्म को भर रहे हैं तो आपके सामने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन होगा, या अगर पहले से आप फॉर्म भर चुके हैं तो यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन होगा। यहाँ पर आपका यूज़र नेम जो पहले बनाए थे और पासवर्ड यहाँ डालना है और इस कैप्चा कोड को यहाँ भर के लॉगिन पे क्लिक करना है। लेकिन जो लोग पहली बार फॉर्म भर रहे हैं उनके लिए क्या है, तो उनको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद उनसे यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन पूछा जाएगा कि, कि वो लोग किस माध्यम से यहाँ पे अपना यहाँ पे ऑनलाइन स्टार्ट करना चाहते हैं। आधार कार्ड से अपना रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, बहमास से करना चाहते हैं या गूगल से करना चाहते हैं। अगर आपके पास आधार कार्ड है और उसमें कहीं नाम में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना ही डेट ऑफ बर्थ में, तो आप आधार कार्ड से कर सकते हैं। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है, गलत है कुछ प्रूफ में, तो यहाँ पर सबसे अच्छा तरीका आपके सामने है गूगल का, यानी कि जीमेल से आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसका भी मैंने अलग से वीडियो बना ही दिया है, आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं कि कैसे रजिस्ट्रेशन करते हैं। चलिए बात करते हैं डायरेक्ट फॉर्म भरने का तरीका को। तो आपको लॉगिन का पेज पे जाना है और यहाँ पे कैप्चा देखने को मिलेगा। आपको ये कैप्चा क्या करना है, यहाँ पर है कैप्चा को यहाँ पे लिख देना है। कैप्चा लिखने के बाद यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा। लॉगिन पे क्लिक करेंगे और आपके सामने पेज ओपन होगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो ये आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर एक पोर्टल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, रिक्रूटमेंट पोर्टल पे। आपको जाके उस पर एक बार क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे एक यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, forest guard direct recruitment forest and forester guard का यहाँ पर ऑप्शन है। अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिल रहा होगा आपको, अप्लाई नाउ पे यहाँ पे क्लिक करना है। अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यस का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना है। अब उसके बाद पूछेगा आप फॉरेस्ट गार्ड का फॉर्म भरना चाहते हैं या फॉरेस्टर का, तो आपका जो भी क्वालिफिकेशन है आपको वहाँ से अपना भरना होगा। जैसे कि यहाँ पर अगर बात करते हैं क्वालिफिकेशन के, तो यहाँ पे फॉरेस्टर का ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है और फॉरेस्ट गार्ड के लिए यहाँ पे टेंथ पास होना ज़रूरी है और यह उम्र आपका अठारह से चालीस साल भी होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर जाना है, फॉरेस्ट गार्ड या फॉरेस्टर जो भी आपका है वो आपको सिलेक्ट करना है। जैसे मैं यहाँ फॉरेस्ट गार्ड का अप्लाई करना चाहता हूँ तो मैं उस पर क्लिक करूँगा, या अगर फॉरेस्टर आपको अप्लाई करना है आपको उस पर क्लिक करना है। आपको जो भी क्वालिफिकेशन का आपको डिटेल भरना है वो आपको वहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बेसिक डिटेल आपको भरने के लिए बोला जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका नाम आपको पहले से दिखेगा, आपके पापा का नाम, आपके मम्मी का नाम यहाँ पहले से भरा रहेगा। अगर कुछ आपको इसमें सही भी करना है तो यहाँ पर आप एडिट करके लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा, मेल है फीमेल है, और ऑटोमेटिक यहाँ पे आपका एज कैलकुलेट हो जाएगा। उसके बाद पूछेगा आपका कैटेगरी कौन सा है, आपका कैटेगरी चॉइस कीजिएगा। अगर आप जनरल से कैटेगरी सेलेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पूछेगा आपके पास ई डब्ल्यू एस है कि नहीं है। अगर नहीं है तो नो पे क्लिक कीजिए, अगर है तो येस पे क्लिक कीजिएगा। या अगर आप कोई और भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जैसे ओबीसी में, एससी एसटी से, तो आपको वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद अगर विकलांग हैं तो विकलांग पे क्लिक कीजिएगा, नहीं है तो नॉट एप्लीकेबल पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका रिलीजन पूछेगा, आपको रिलीजन डालना है। मैरिटल स्टेटस पूछेगा, शादीशुदा है या नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर नीचे की ओर आइएगा, आपका ईमेल आईडी दिखेगा और यहाँ पूछ रहा है कि आप राजस्थान के एससी यानी कि शेड्यूल एरिया से बिलोंग करते हैं या नहीं करते हैं, तो मैं नहीं करता तो नो पे क्लिक किया। उसके बाद यहाँ आपको अपना एड्रेस बोलेगा, आपको गांव का नाम, अपने पोस्ट ऑफिस का नाम, थाना का नाम, जिला का नाम और स्टेट का नाम और सिटी का नाम लिखना है। उसके बाद अपना पिन कोड यहाँ पे लिख दीजिएगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस अगर सेम है करस्पॉन्डेंस से तो आपको इस पर टिक करना है। अगर अलग अलग है परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस तो यहाँ पर आपको अलग अलग डिटेल यहाँ पे भरना है। उसके बाद ये भरने के बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट का ऑप्शन है आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पूछेगा कि आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी कंफर्म सही है कि नहीं है, तो सही रहेगा तो आपको उस पर यस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस फिर देखेगा कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं, आपका जिला कौन सा है, और यहाँ पे ब्लॉक ऑप्शन दिया तो आप छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे पूछ रहा है कि आप एक्स सर्विसमैन में आते हैं या नहीं आते हैं। अगर आते हैं तो यस पे क्लिक कीजिए। और उसके बाद पूछेगा कि किसमें रिटायर हो चुके हैं या फिर इस सर्विस में हैं। अगर आप सर्विस में हैं तो आपको एनओसी लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर नहीं हूँ एक्स सर्विसमैन, तो मैंने नो पे क्लिक किया। उसके बाद पूछ रहा है कि आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं, है या नहीं। अगर हैं तो यस पे क्लिक कीजिएगा, नहीं है तो नो पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद पूछ रहा है आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है या नहीं है, अगर है तो यस, नहीं तो नो पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद पूछ रहा है एक्स प्रिजनर यानी कि आप पहले से कैदी रहे हैं ये है या नहीं हैं तो यस, नहीं तो नो पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद पूछ रहा है कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं यानी कि राजस्थान के अगर हैं तो यस, नहीं तो नो पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद पूछ रहा है कि आपके फैमिली का इनकम अढ़ाई लाख से कम है या ज़्यादा है, अगर कम है तो आपको यस पे क्लिक करना है, अगर ज़्यादा है तो नो पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपको एजुकेशन डिटेल पूछेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे आपके सामने एक डिक्लेरेशन का साइन देखने को मिल रहा होगा, आपको इस पर टिक करना है। और उसके बाद फिर यहाँ पर आपको यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन साइन करना है, टिक करना है। यहाँ पर पूछेगा सेकेंडरी यानी मैट्रिक का डिटेल, तो यहाँ पर आपको ऑल सब्जेक्ट्स लिख देना है। उसके बाद किस बोर्ड से पास किए वो लिखना है, आपको रोल नंबर क्या है आपको वो लिखना है, परसेंटेज क्या है आपका था, परसेंटेज है, सीजीपी है, ग्रेडिंग सिस्टम है वो लिखना है, कब पास किए हैं, कितना परसेंटेज आया है। उसी प्रकार से इंटर का पूछेगा, इंटर में आपका आर्ट्स था, साइंस था, कॉमर्स था, जो होगा आपको वो लिख देना है सब्जेक्ट के साथ में, और कौन से बोर्ड से पास किए हैं वो लिखना है, रोल नंबर क्या था, परसेंटेज है कि नहीं है या ग्रेडिंग सिस्टम है वो आप लिखना है, कब पास किए हैं वो लिखना है, कितना परसेंटेज आया है।
अगर आपके पास ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट है तो दे सकते हैं, अगर नहीं है तो इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं, इसको देना कोई ज़रूरी नहीं है। ये भरने के बाद आपको नीचे को आइएगा तो यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फ़ोटो, आपका सिग्नेचर और यहाँ पे इंग्लिश में सिग्नेचर अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। इसको फिर अपलोड करने के बाद आपको आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। यहाँ पे देख सकते हैं मिनिमम पचास के बी और मैक्सिमम सौ के बी का, वहीं साइन बीस से पचास के बी के साइज में होना चाहिए, हिंदी और इंग्लिश। उसके बाद यहाँ बॉडी मार्क्स पूछ रहा है, अगर आपके पास बॉडी मार्क्स हैं तो यहाँ पे दे दीजिएगा, जैसे जख्म का निशान, तिल का निशान, जो भी होगा यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद नेक्स्ट का ऑप्शन है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपके सामने देखिएगा, आपके सामने फॉर्म का प्रीव्यू आपको दिखेगा कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं, आपका हर एक डिटेल यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर सब कुछ सही है तो यहाँ पे देखेंगे एक डिक्लेरेशन का साइन है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और फाइनल सबमिट पे क्लिक करना है और उसके बाद फिर आपको यहाँ से पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा। फाइनल सबमिट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपके सामने साइन का डिक्लेरेशन होगा, वो क्लिक करना है और यहाँ पे जो फाइनल सबमिट का ऑप्शन है आपको इस पर भी क्लिक कर देना होगा। अब इसके बाद आपको यहाँ पे पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा तो यहाँ पे आपका ट्रांजैक्शन नंबर रहेगा, आपका हर एक डिटेल यहाँ पे देखने को मिलेगा, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, चार्ज कितना कटेगा वो दिखेगा। उसके बाद नीचे की ओर आइएगा तो यहाँ पे पे फीस का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको पे फीस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पेमेंट के पेज पे लिया जाएगा और आपको यहाँ पे पेमेंट जिस भी माध्यम से आप करना चाहेंगे कर सकते हैं। तो यहाँ पे नेट बैंकिंग का ऑप्शन है और एग्रीगेटर का ऑप्शन है, तो आप जिस भी माध्यम से आइडिया बैंक से करना चाहते हैं, कोटक से करना चाहते हैं, साउथ इंडिया बैंक से करना चाहते हैं या नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। आप जिस भी माध्यम से यहाँ पे करना चाह रहे हैं आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक करेंगे और आपको ये पेमेंट के लिए अब यहाँ पर कार्ड नंबर या उसका यूज़र नेम जो होता है आपको वो देना है। जैसे यहाँ पे कार्ड नंबर से मैं करने वाला हूँ तो यहाँ पर अपना कार्ड नंबर, नाम देना है और एक्सपायरी डेट देना है, उसके सी we C we number जो होता है वो देना है और यहाँ पे पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल पे ओ टी पी आएगा, ओ टी पी को डालना है और यहाँ पे पेमेंट कटेगा, आपका कंप्लीट होगा फॉर्म। फिर से आपको लॉगिन करना है और यहाँ पे प्रिंट का एप्लीकेशन का फॉर्म ऑप्शन मिलेगा, आप वहाँ पे प्रिंट निकाल लीजिएगा और इस प्रकार से फॉर्म को भर सकते हैं।